नमस्कार दोस्तों, आज बात करूंगा एक Fraud के बारे में फिर से, क्योंकि जो ये वीडियोस मैं बना रहा हूं लगातार, क्योंकि कंटेंट जो है मेरा चैनल का आपने देखा होगा फाइनेंस से रिलेटेड है, तो जितना मेरा आप तक कोई भी नॉलेज क्रेडिट कार्ड या लोन के बारे में बताने का जितना मुझे लगता है कि ये समझ लीजिए कि रिस्पॉन्सिबिलिटी कह लो या फिर आ, काम कह लो, उतना ही मुझे इससे रिलेटेड अवेयर करने का भी आप लोगों को पूरा मुझे मुझे लगता है जिम्मेदारी जो है मेरे पे वो है, तो इसलिए मैं ऐसे वीडियोस बनाता हूँ। तो एक भाई से मेरी बात हो रही थी, उनका मोबीक्विक ऐप से जो आईवीआर कॉल आकर के ओटीपी लेकर के जो पे लेटर सर्विस है उससे अमाउंट कट जाता है, ऑटोमेटेड कॉल आती है, ओटीपी वहां पर भी आप शेयर कर देते हैं, तो वैसे ही कुछ Fraud हो गया उस भाई के साथ। और अमाउंट अगर मैं बताऊं तो आपको वहां पे देखिए, उनसे मेरी बात हो रही है काफ़ी समय से, लगभग एक हफ्ते हो गए हैं जब ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, उसके एक हफ्ते पहले से बात हो रही है। छत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये का उनके साथ Fraud हुआ है और वो है मोबीक्विक ऐप जी पे लेटर को लेकर के। वहाँ से उनका क्या था, आईवीआर कॉल आई थी और उनको जैसे कि उसमें कहा जाता है कि आपका अकाउंट कोई और लॉगिन कर रहा है, अगर आप लॉगिन नहीं कर रहे हैं तो आप एक दबाइए और उसके बाद जो ओटीपी जाता है वो आप बताइए ताकि हम आपका अकाउंट लॉगिन होने से रोक दें। तो इस बारे में उनको अपडेट नहीं था, तो इस वजह से उनके साथ छत्तीस हज़ार पाँच सौ का जो Fraud है वो हुआ है। और ICICI bank credit card bill payment की गई है और इसके बारे में उन भाई ने जो मोबीक्विक ऐप है उनको भी बताया है, लेकिन वहां से अभी उनका ये कहना है जो ये ट्रांजेक्शन हुई है फिलहाल आपको अभी पेमेंट करना ही पड़ेगा, मोबीक्विक के एंड पे कहना है, क्योंकि जो ट्रांजेक्शन है वो सक्सेसफुली जो है वो हो गई है उनके अकाउंट से। और उनका ये कहना है कि जो उनकी लिमिट थी वो भी शायद छत्तीस हज़ार पाँच सौ थी। हालांकि वो पुलिस स्टेशन पुलिस स्टेशन वगैरह भी गए हैं, एफआईआर वगैरह भी करवाया है उन्होंने। और अभी जो मेरी फ़िलहाल लेटेस्ट बात हुई है उनका ये कहना है कि जो यानी कि जो पुलिस पुलिस स्टेशन गए थे वो वहाँ से बैंक के एंड पर मेल गया है इस ट्रांजेक्शन को लेकर के। और उन उनसे जब मैंने बात की तो उनका ये कहना है कि शायद ये ये Delhi में रहते हैं। इनसे जो बात हुई मेरी Instagram पर, तो Instagram पर भी आ सकते हैं आप, अगर आपको कुछ मुझसे बात करना है तो वहाँ पर भी आपसे बातचीत हो सकती है। कुछ अपडेट होते हैं या आपको लगता है कि आप मुझ तक पहुँचा सकते हैं, उससे रिलेटेड मैं वीडियो बना सकता हूँ और लोगों को अवेयर कर सकता हूँ, तो Instagram पर भी आप आ सकते हैं। तो वहाँ पर इन इन भाई ने मुझे बताया था, तो इनका ये कहना है कि जो अभी फ़िलहाल सिचुएशन बात कर रहा हूँ मैं इनके साथ अभी ये है कि मोबीक्विक ऐप के एंड पे कहना है कि देखिए ट्रांजेक्शन तो हुई है तो आपको पेमेंट करना होगा। पुलिस स्टेशन जो गए थे वहां पर ये कहना है कि उन्होंने बैंक के एंड पर इस ट्रांजेक्शन को लेकर के मेल किया हुआ है और जैसे ही कुछ अपडेट आएगा वो इन तक पहुंचाया जाएगा। और इनका ये कहना है कि अभी फ़िलहाल मैं क्या करूँ, तो मैंने इनको फ़िलहाल यही सजेशन दिया कि भाई देखो जैसे मैनेज हो सकता है आप इसको करिए, क्योंकि यहाँ पर ट्रांजेक्शन तो हो गई है और क्योंकि अगर Fraud होता है, पैसे एक बार चले जाते हैं तो बहुत मुश्किल से वो फिर वापस आते हैं। और साइबर हब वगैरह में जो है ऑनलाइन क्राइम डिपार्टमेंट जो है वहाँ पर इन्होंने हर जगह कंप्लेन कर रखा है। तो अभी मेरी फ़िलहाल इनसे बात हो रही है, लेकिन आपको इस वीडियो के माध्यम से अवेयर करना चाहता हूँ कि आप किसी भी तरीके से ओटीपी।
या सीवीवी नंबर बिल्कुल भी मत दीजिए। और साथ ही साथ आपको ये बता दूं कि स्पेशली जो पे लेटर सर्विसेज आप यूज़ कर रहे हैं उसमें तो आपको सिर्फ ओटीपी देना होता है और उससे ही ट्रांजेक्शन हो जाता है। तो भूल कर भी कभी भी किसी भी जो पे लेटर सर्विस ऐप यूज़ कर रहे हैं आप, उनका ओटीपी आपको शेयर नहीं करना है, चाहे वो बैंक का हो, चाहे जो अभी मैं बता रहा हूँ बाय now पे लेटर सर्विस हो, किसी भी तरीके से आपको नहीं शेयर करना है। और वो मांगते भी नहीं है, चाहे वो बैंक हो या थर्ड पार्टी ऐप हो या फिर कोई भी फाइनेंशियल सर्विस आप यूज़ कर रहे हैं, तो उनके एंड से आपसे कभी भी कॉल नहीं आता है और ना ही वो कभी ओटीपी या सीवीवी नंबर या कोई डिटेल्स आपसे मांगते हैं। जब आप अकाउंट वहां पर बनाते हैं या कोई सर्विस ले रहे होते हैं, जो भी उनको डिटेल चाहिए होती है वो तभी आपसे पूछ लेते हैं, उसके बाद वो आपको उनके एंड से कभी भी कॉल नहीं करते हैं। तो इस चीज़ से आपको अवेयर रहना है, नहीं तो अगर एक बार अगर Fraud हो जाता है तो बहुत मुश्किल होती है कि वो पैसे आपके वापस आएँ। फिर वो आप ये समझ लीजिए कि वो सारा का सारा आपका नुकसान है, आपके साथ वो उतने अमाउंट का Fraud हो चुका और आपको अब वो मैनेज करना पड़ेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। चैनल लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर देना। क्रेडिट कार्ड अगर आप लेना चाहते हैं तो इंस्टेंट अप्रूवल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। डिफरेंट बैंक जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं। At the rate Sharda Times के नाम से Instagram अकाउंट है, वहां पर आ सकते हैं, वहां पर आपसे बातचीत हो सकती है। Sharda Times ब्लॉग के नाम से एक यूट्यूब चैनल है, वहां पर भी आ सकते हैं, वहां पर भी आपको ब्लॉग देखने को मिल जाएगा। मिलता है अगली वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।